हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall. मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज का टॉपिक है how to earn 500 dollar per month using affiliate marketing. तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि आप कैसे Affiliate Marketing करके हर महीने मिनिमम 500 डॉलर जो है वो अर्न कर सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि इसके अंदर जो मेथड होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा ईजी है, लेकिन इस चीज़ को आपको प्रॉपर तरीके से करना पड़ेगा, तभी जो है आप 500 डॉलर हर महीने कमा पाओगे। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी का चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो Affiliate Marketing, Affiliate Marketing आप में से बहुत सारे लोग करना चाह रहे होंगे या फिर बहुत सारे लोग ऑलरेडी कर रहे होंगे, लेकिन किसी लोगों को हो सकता है अच्छे खासे सेल्स मिल रहे होंगे, कुछ लोगों को अच्छे खासे सेल्स नहीं मिल रहे होंगे, किसी लोगों को बिल्कुल भी सेल्स नहीं मिल रहे होंगे। तो गाइज यहाँ पर इस वीडियो में मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि आप 500 डॉलर Per Month कमा सकते हो। देखो हो सकता है कुछ लोगों को ये सुन के ऐसा लग रहा होगा कि 500 डॉलर तो बहुत कम होते हैं और 500 डॉलर्स में क्या होगा। गाइस देखो ऐसा है कि 500 डॉलर्स जिन लोगों ने महीने के इससे ज़्यादा कमाए हुए होंगे उनके लिए हो सकता है कि 500 डॉलर्स कम हो, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जो बहुत मेहनत कर रहे हैं लेकिन 50 डॉलर बनाना मुश्किल हो रहे होंगे, तो उनके लिए ये सोल्यूशन है। अगर आपको नहीं जानना है तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। सो अभी आ, हम समझते हैं कि 500 डॉलर कैसे बनाया जा सकता है, है ना। हो सकता है आपके कुछ ना कुछ स्ट्रैटेजीज चल रहे होंगे जिसमें आपके 200, 250, 300 डॉलर बन रहे होंगे या फिर 500 डॉलर आपके ऑलरेडी बन रहे होंगे, तो 500 और कैसे बनाया जा सकता है मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। तो एडिशनल आपको एक बोनस स्ट्रैटेजी यहाँ पे सीखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों देखो क्या करना है आपको Affiliate Marketing, आपको सबसे पहले तो कोई भी एक ऐसा प्रोडक्ट उठाना है एक्स वाई जेड जिसमें आपको कमीशन अच्छा मिल रहा हो, ठीक है। अगर आप डिजिटल प्रोडक्ट्स उठाते हो तो बहुत कमाल के कमीशन रहते हैं। कोई भी डिजिटल प्रोडक्ट उठा लो आपको अच्छा खासा कमीशन मिलेगा। फिजिकल प्रोडक्ट्स में जैसे अमेजॉन वगैरह होता है उसमें कमीशन ना के बराबर होता है, मतलब अगर आप बड़े से बड़ा एक लैपटॉप भी बिकवा दोगे ना तो आपको मुश्किल से हज़ार, डेढ़ हज़ार या दो हज़ार रुपये कमीशन मिलता है, उससे ज़्यादा आपको मिलता नहीं है। तो आपको देखना है हमेशा कि कोई पर्टिकुलर डिजिटल प्रोडक्ट उठा लो। अगर आपको फॉर एग्जाम्पल अगर आपको क्लिक बैंक का कोई प्रोडक्ट उठाना है, कोई दवाइयाँ वगैरह उसके अंदर होती है बहुत अलग अलग टाइप की, लिपियोर जैसे बहुत सारी दवाइयाँ होती है, अगर आपको उनमें से कोई उठाना है तो उठा सकते हो क्योंकि अच्छा खासा कमीशन वहाँ पर आपको मिल जाता है। तो डेफिनेटली वो एक फिजिकल प्रोडक्ट है, लेकिन फिर भी अब क्योंकि उसमें डॉलर में पेमेंट होता है तो डॉलर में आपको कमीशन मिल जाता है, तो अच्छा खासा कमीशन मिल जाता है वहाँ पे। तो हमारे लिए यूं मान के चलो कि कम से कम एक ऐसा प्रोडक्ट उठाओ जिसमें आपको कम से कम थर्टी डॉलर या फोर्टी डॉलर का जो है आपको कमीशन मिल जाए एक सेल पर। इस चीज़ का आपको देखना है। हजारों प्रोडक्ट मिलेंगे, एक प्रोडक्ट या दो प्रोडक्ट की बात नहीं, हजारों प्रोडक्ट ऐसे जिसमें आपको 100 या 200 डॉलर तक के कमीशन मिलते हैं। ऐसे भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं इस वर्ल्ड में। तो आपको तो बस 30 से 40 डॉलर का निकालना है मिनिमम, इतना ही निकालना है, इससे ज़्यादा आपको देखने की जरूरत नहीं है। तो अब जब आपको ऐसा एक प्रोडक्ट मिल जाए, मिलने के बाद सबसे पहली चीज जो आपको करनी है कि आपको क्या है कि एक ई बुक बनाना है। देखो, अब आप सोच रहे होंगे कि ई बुक बनाना तो बहुत मेहनत का काम होगा कि मैं ई बुक बना के क्या करूँगा, मतलब कितने टाइम में ई बुक बनेगा, कब उसकी मार्केटिंग होगी, क्या करना है। देखो यार, सीधा सीधा सिंपल एक कॉन्सेप्ट ये है कि ई बुक बनाने में ना मुश्किल से पंद्रह मिनट लगता है, ये रियलिटी है। अगर आप ई आज के डेट में बता रहा हूँ, आज के डेट में ई बुक बनाना मुश्किल से पंद्रह मिनट का काम है। आप इजीली एआई का यूज़ कर कर एक अच्छा खासा ई बुक बना सकते हो। आपको करना सिर्फ ये है कि आपको उस ई बुक के अंदर क्या क्या टॉपिक्स कवर करने हैं, वो टॉपिक्स को आप कवर करो, और कौन कौन से टॉपिक्स आपको कवर करने हैं अगर आपको नहीं पता है तो एआई से पूछ लो, ठीक है। और सिंपली उस टॉपिक से रिलेटेड जो है समरी वगैरह एआई से निकलवा लो, और थोड़ा बहुत कंटेंट आप खुद लिख लो और आप उस ई बुक को एक बार बना दो। अब आप चाहो तो कहीं से बना सकते हो, गूगल डॉक्स का यूज़ कर सकते हो, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का यूज़ कर सकते हो, और उसको लास्ट में पीडीएफ के फॉर्म में डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ के फॉर्म में डाउनलोड करने के बाद अब करना ये कि वो ई बुक में ध्यान रखना कि आ, सबसे एक देखो सीक्रेट बात है कि यहाँ पर जो है पाँच पेज से कम का ई बुक मत बनाना और दस पेज से ज़्यादा का ई बुक मत बनाना। ये चीज़ मैं हमेशा आपको सजेस्ट करूँगा कि पाँच पेज से कम नहीं होना चाहिए और दस पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, है ना, क्योंकि यहाँ पर क्या है इन चीज़ों का बहुत फ़र्क पड़ता है। देखो अब करना क्या है इसमें, आपको ई बुक बनाने के बाद उसके अंदर आपको उसमें अपना एफिलिएट लिंक देना है। अब उसमें आप अपना एफिलिएट लिंक दोगे दोगे कैसे, मैं बताता हूँ। देखो क्या है कि अगर आप क्लिक बैंक पे जाते हो तो वहां पर आपको कुछ ऐसे प्रोडक्ट मिलते हैं जिससे वेट लॉस होता है या फिर वेट गेन होता है, पिंपल्स रिमूव करने के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, पिंपल आए ही नहीं उस चीज़ के लिए प्रोडक्ट्स है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपको वहां पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे में आपको कोई भी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट उठाना है, क्लिक बैंक से उठा लो, आपको अगर किसी दूसरे वेब होस्टिंग का अगर एफिलिएट करना है तो वो कर लो, डिजिटल मार्केटिंग के बहुत सारे टूल्स होते हैं उनका अगर आपको एफिलिएट करना है तो वो कर लो, जो भी आपका होता है। अगर मान लो कि डिजिटल मार्केटिंग का कोई टूल है, जैसे कि एसईओ कोई टूल हो गया, एस सी एम रश ले लो, इस तरीके कोई भी टूल है आपका, उसका एफिलिएट अगर आप कर रहे हो तो आपको एक ई बुक बनाना है जिसके अंदर आप पूरा डिजिटल मार्केटिंग के बारे में या फिर एसईओ के बारे में आप कुछ सिखा रहे हो, है ना, पूरी एक बुक लिखनी है। वैसे अब बुक में मैंने कैसा ही कहा, पांच पेज से ज़्यादा नहीं चाहिए, ठीक है, पांच पेज अगर हो जाए तो बढ़िया है, दस पेज से ऊपर नहीं लेके जाना है। तो इतना सा ही आपको इन्फॉर्मेशन उसके अंदर करना है, तो वो इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छा होना चाहिए, लोगों को उसके अंदर कुछ सीखने को मिलना चाहिए, ठीक है। और उसके अंदर आप जब एसईओ सिखा रहे हो तो एसईओ से रिलेटेड कोई टूल का लिंक डाल दो, जैसे कि आपका एफिलिएट लिंक डाल दो उसमें, ठीक है, दो तीन जगह डालना, ज़्यादा जगह मत डालना। अगर आपके पांच पेज का आपका ई बुक है तो किसी भी तीन पेज में आप जो है उस लिंक का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब इस लिंक को वहां पर डालने के बाद, क्योंकि डायरेक्टली नहीं डाल रहे हो, आप ही बता रहे हो कि ओके इस तरीके से एसईओ किया जाता है, और एसईओ करने में अगर आपको और ज़्यादा हेल्प चाहिए, जैसे कीवर्ड रिसर्च में आपको हेल्प चाहिए, तो आप एस सी एम रश टूल का यूज़ कर सकते हो। मेरा लिंक ये रहा, आप इसके थ्रू जाके परचेस कर सकते हो, आपको सात दिन का ट्रायल भी मिल जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे ऑफर्स होते हैं, देख लेना आपका एफिलिएट प्रोग्राम आपको क्या ऑफर देता है। तो इस तरीके से क्या कर सकते हो आपकी उस लिंक को उस ई बुक के अंदर आप शेयर कर सकते हो। अब ई बुक लोगों तक कैसे पहुंचाना है यार, देखो एक चीज होती है कि ई बुक को पहुंचाने के दो तरीके आपके पास। एक तो यह कि आप पेड तरीके से पहुंचाओ, यानी कि आप उस ई बुक को बेचो आगे, ठीक है। दूसरा होता है आप फ्री में दे दो। अब फ्री में देने से ये फायदा ये कि ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा ई बुक, क्योंकि देखो सब लोग पेमेंट करेंगे नहीं, कुछ लोगों को अगर कोई चीज़ फ्री में मिल जाती है, कोई वैल्यूएबल चीज़ अगर फ्री में मिल जाती है तो वो उसे लेंगे। लेकिन क्या है कि इसमें एक दिक्कत है, आप फ्री में सौ जनों तक पहुंचा दोगे, लेकिन आपकी जो फ्री वाली ऑडियंस होती है ना, उन ऑडियंस में एक प्रॉब्लम है। फ्री वाली ऑडियंस आपका ई बुक डाउनलोड कर लेगी और वो सोचेंगे बाद में पढ़ेंगे, और वो जो बाद वाली चीज़ होती है ना वो कभी नहीं आती। कहने का मतलब यह है, अगर सौ जनों ने आपका ई बुक फ्री में डाउनलोड किया, उनमें से हो सकता है कोई दो जने उसको पढ़े, ठीक है, अट्ठानवे लोग ऐसे होंगे जो उसे कभी नहीं पढ़ने वाले, क्योंकि उनको फ्री में मिला है। फ्री में मिलने वाली चीज़ों की वैल्यू नहीं होती है, और उनको लगता है फ्री में पड़ा रहेगा, क्या करना है, हमारा कोई नुकसान तो है नहीं, ठीक है, तो वो छोड़ देंगे, उसको साइड में रख देंगे और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। और वो दो जने जो होते हैं ना, उस दो जनों में से वो जो लोग पढ़ रहे होंगे उन्होंने उसको फ्री में इसीलिए लिया क्योंकि वो पे नहीं करना चाहते, और जो लोग पे नहीं करना चाहते वो आपके एफिलिएट कमीशन के लिए आपका कोई प्रोडक्ट खरीदेंगे भी नहीं, सीधी सी बात है, है ना। तो आपको ये देखना है कि आपका जो पीडीएफ या फिर जो आपका मतलब जो आपका ई बुक है उसको आपको बेचना है। अब बेचते टाइम ऐसा नहीं कि आपने पांच पेज का ई बुक बनाया या फिर दस पेज का ई बुक बनाया और आप उसे पांच सौ रुपये में बेच रहे हो, नहीं, अगर आप उसे पांच सौ रुपये बेचोगे तब कोई खरीदेगा ही नहीं उस चीज़ को। इस चीज़ को भी हमें समझना है। तो यहाँ पर आपको एक मिनिमम अमाउंट रखना है, जैसे कि ट्वेंटी नाइन रुपीज़ हो गया या फिर थर्टी नाइन रुपीज़ हो गया या फिर फोर्टी नाइन रुपीज़ हो गया, मैक्स टू मैक्स आपको जो है फिफ्टी फाइव रुपीज़ के अंदर अंदर खत्म करना है। इससे ज़्यादा आपको पैसे नहीं रखने, क्योंकि इसके ऊपर कोई ई बुक के लिए पे करेगा ही नहीं, सीधी सी बात है, कोई भी ई बुक के लिए इससे ज़्यादा पे नहीं करता। तो मैं कहूँगा ट्वेंटी नाइन रुपीज़ रखो। और आप सोच रहे होंगे कि ट्वेंटी नाइन रुपीज़ तो रख दूंगा, बेचूंगा कहाँ पे? देखो यार, बेचने के लिए आपको पूरी वेबसाइट बनाने की ज़रूरत नहीं है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करो, इंस्टा मोजो, इंस्टा मोजो का आपने नाम सुना होगा, आपको इंस्टा मोजो में जाना है, वहां पर अपना एक अकाउंट क्रिएट करना और अकाउंट क्रिएट करते टाइम आपसे कुछ थोड़ा डिटेल वगैरह लिया जाएगा, आपका बैंक अकाउंट नंबर वगैरह लिया जाएगा, आपका पैन कार्ड वगैरह लिया जाएगा, पैन कार्ड के नंबर वगैरह लेके वेरिफिकेशन की, कुल मिला के केवाईसी करेंगे। केवाईसी इसलिए करेंगे ताकि जब भी कोई खरीदेगा ना तो पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ जाए, है ना। इंस्टा मोजो बहुत पॉपुलर है, आपको अगर उसके रिलेटेड कोई वीडियोस चाहिए तो आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हो, यूट्यूब पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे इंस्टा मोजो पे कैसे अकाउंट क्रिएट करना है, इंस्टा मोजो की रियलिटी क्या है, मतलब कितना सेफ है, सब कुछ समझ जाओगे आपको। इशू है, कोई नई चीज़ नहीं है जो मैंने डेवलप किया हो, है ना। इंस्टा मोजो सालों से बहुत सारे लोग यूज़ कर रहे हैं, मैं खुद भी यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो इंस्टा मोजो में आपको अपने उस पर्टिकुलर ई बुक को सबमिट करना है और उसकी एक प्राइस आपको सेट कर देनी है। सेट करके अपना पूरा बैंक अकाउंट डिटेल्स वगैरह सब सेट कर दो। अब क्या होगा, जब भी कोई इसको आ, कोई भी गूगल पे वगैरह सर्च करते हैं, इंस्टा मोजो के जो प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो ऊपर रैंक होते हैं। तो अब इससे क्या होता है कि लोग आएंगे, उस ई बुक को खरीदेंगे। अब खरीदने खरीदते टाइम दो बातें होती है। एक तो ये है कि अगर ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का होगा तो उनके जो है उनका कोई ज़्यादा बड़ा खर्चा होता नहीं है, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में वो उसे खरीद लेंगे। अब खरीदने के बाद क्या आपको वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ भी मिलेंगे, और ऊपर से अगर ट्वेंटी नाइन रुपीज़ किसी ने खर्च किया है तो वो पक्का एक ना एक बार या दो बार उस ई बुक को खोलेगा और पढ़ने की कोशिश करेगा। अगर दस पेज से ऊपर हो गया ना तो फिर उसको ये लगेगा कि यार दस पेज से ऊपर है, इतना तो मैं कैसे पढ़ूंगा, है ना। तो वो दस पेज देख के वो छोड़ देगा, डर जाएगा, घबरा जाएगा बंदा, ठीक है। तो अब आपको दस पेज से, इसीलिए मैंने कहा था ऊपर मत रखना, पांच पेज से नीचे रखोगे तो कोई खरीदेगा भी नहीं। ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में भी कोई खरीदेगा, उसको लगेगा दो तीन पेज का क्या खरीदेंगे ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में, क्यों पैसा दे इस चीज़ के लिए, ऐसा हो जाता है, है ना। तो इसीलिए क्या करना, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में आप कम से कम पाँच छः सात पेज का एक ई बुक रखना और उसके अंदर जो है आप अपना लिंक देना। तो लोग क्या पैसा जब खर्च करते हैं ना तो उनको लगता है हमने पैसा खर्च किया तो थोड़ा तो जरूर पढ़ेंगे, तो जो थोड़ा जरूर पढ़ते भी है वो लोग, ठीक है। जब वो थोड़ा पढ़ेंगे वो आपके लिंक पे क्लिक करेंगे। लिंक पे क्लिक करने के बाद अगर आप वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ पाँच पेज के एक ई बुक के लिए अगर वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ दे सकते हैं तो आपके एफिलिएट प्रोडक्ट के लिए भी वो पैसा खर्च कर सकते हैं, क्योंकि वो सीखना चाहते हैं। कुछ लोग सीखने के लिए खरीद लेते हैं, कुछ लोग बिजनेस करने के लिए खरीद लेते हैं, कुछ लोग ब्लॉगिंग करने के लिए खरीद लेते हैं, ठीक है। अगर आपका प्रोडक्ट हेल्थ रिलेटेड प्रोडक्ट है, जैसे कि मैंने कहा क्लिक बैंक का करते हो, तो कुछ लोगों को उनको लगेगा कि अच्छा ऐसा ऐसा करेंगे तो वेट लॉस होता है और इसको और बूस्ट कर सकते हैं हम इस दवाई के थ्रू, तो वो दवाई लेंगे वेट लॉस के लिए, ठीक है। तो लोग, और आपको पता है क्लिक बैंक पे कोई प्रोडक्ट बिक रहा है तो वो कोई हल्का फुल्का प्रोडक्ट नहीं होता, वो सच में वेट लॉस कराता है। आपको कोई नुकसान नहीं होगा अगर आप उस प्रोडक्ट को प्रमोट करते हो तो, क्योंकि वो प्रोडक्ट जो है डब्ल्यू एच ओ से सर्टिफाइड प्रोडक्ट्स होते हैं सारे के सारे, ठीक है। तो ऐसे में क्या है, आपको कोई इशू नहीं होगा, वो प्रोडक्ट वो लोग खरीदेंगे, उनका वेट लॉस होगा भी सही, बस उसके पीछे आपको थोड़ा सा कमीशन मिल जाएगा। तो वहां पर आपको ये दिखाना है कि आपका जो आर्टिकल है उसमें वैल्यू होना चाहिए, उस आर्टिकल में आपको लिखना है कि कैसे कैसे वेट लॉस किया जा सकता है। तो सबसे पहले तो लोग वो सारे प्रोसीजर को फॉलो करेंगे जो आपने उस आर्टिकल में लिखा है, और उसके बाद एडिशनली आप बता रहे हो ये दवाई, ठीक है, जिसका यूज करके उनका और ज़्यादा फैट बर्न हो सकता है। तो इस तरीके से आपको लोगों को उसके अंदर जो है एक हम कहते हैं ना फनल में लेके आते हैं, ठीक है, वो चीज़ आपको वहां पे करना है। और इस तरीके से आप अफिलिएट अर्निंग कर सकते हो। पाँच सौ डॉलर तो आराम से बन जाएंगे, क्योंकि जो क्लिक बैंक के प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो एक सेल के सौ डॉलर डेढ़ सौ डॉलर तक देते हैं। अगर महीने के आपके तीन दो सेल भी हो गए ना तो भी आपके कम से कम भी मान के चलो साढ़े चार सौ डॉलर पाँच सौ डॉलर तो आराम से बन जाएंगे अगर आप क्लिक बैंक करते हो तो। और अगर आप कोई डिजिटल प्रोडक्ट सेल करते हो, जैसे कि मैंने कहा कि एस ई ओ के टूल्स हो गए, वेब होस्टिंग हो गई, ईमेल मार्केटिंग टूल्स हो गए, इस तरीके के अगर टूल्स करते हो तो उसमें तो सेल्स बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों को चाहिए होता है, ब्लॉगर्स बहुत है, ई कॉमर्स बिजनेस करने वाले बहुत है, उन सभी को इन सब चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो आपके सेल्स दो तीन की बात नहीं होती, यहाँ पे दस बीस सेल तो आराम से हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करना है। आपका दो तरह से फ़ायदा होता है। एक तो वो twenty nine rupees thirty nine rupees जो भी आप पैसे रखते हो उस ई बुक के, वो भी आपको मिल जाएँगे और ऊपर से आपको कमीशन मिल जाएगा। ठीक है? तो कहने का मतलब है कि अगर आपसे किसी ने आर्टिकल ले लिया तो अगर उसने एफिलिएट लिंक से कुछ खरीदा नहीं ना तो अभी आपको 29 39 जो भी आप रखते हो वो तो आपको मिल ही गया ना। तो मतलब आपने ई बुक बनाने के पीछे आपने जो मेहनत की है उसका तो पैसा आपको वैसे ही मिल जाएगा। ठीक है? तो यहाँ पर दोनों तरीके से आपका फ़ायदा होता है। तो ये चीज़ आपको करनी चाहिए। ट्राई करके देखो, एक बहुत ही कमाल की स्ट्रेटजी और काम करती है। लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छी तरीके से काम करेगी, क्योंकि आपने ई बुक बनाया लाइफ टाइम के लिए, आपको तो सिर्फ़ एक बार बनाना पड़ा है, है ना, लेकिन काम करेगा वो लाइफ टाइम, हमेशा के लिए रहेगा इंस्टा मोजो पे। कोई डोमेन नहीं खरीदना आपको, कोई होस्टिंग नहीं खरीदना आपको, उसको बेचने के लिए कुछ भी नहीं करना आपको, इंस्टा मोजो पे सिंपली डाल देना है। ठीक है, कोई एडिशनल खर्चा नहीं है, कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से आप आराम से जो है अपना Affiliate Marketing में ये स्ट्रैटेजी यूज कर सकते हो। फिर दूसरा स्ट्रैटेजी जो भी आप यूज करो वो कर सकते हो। ये चीज़ आपको 500 डॉलर कमा के देगी और बाकी स्ट्रैटेजी से आप जितना कमा सकते हो तो आपके ऊपर है। ठीक है गाइस, तो मुझे उम्मीद है कि आपको क्लियर हो गया होगा कि आप कैसे एक महीने में 500 डॉलर इस पर्टिकुलर Affiliate Marketing स्ट्रैटेजी के थ्रू कमा सकते हो। सो गाइस, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियो जिनको आपको जरूर देखना चाहिए, उनको देखने के बाद आपको वर्डप्रेस से रिलेटेड जितने भी क्वेरीज है वो और भी ज्यादा क्लियर हो जाएंगे। और गाइस अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा वीडियो लाइक जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो इतना ही, देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।